नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम सिंथेसिस ऑफ लिपिड यानी सिंथेसिस ऑफ फैट के बारे में पढ़ेंगे। फैट का भी हमने बात की थी कि वो इससे पहले हम बात कर चुके हैं कि फैट फैट जो होते हैं जल में अनसोल्युबल होते हैं, इसलिए इनका एक सेल से दूसरी सेल में डिफ्यूज़न नहीं हो सकता और जिन सेल्स में फैट उपस्थित होती है उनका निर्माण भी वहीं होता रहता है। और यही नहीं कि ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट जो कार्बोहाइड्रेट के सिंथेसिस के दौरान निर्मित होते हैं उनका उपयोग भी फैटी फैट सिंथेसिस में कर लिया जाता है। तो इससे फैटी फैट सिंथेसिस और रेस्पिरेशन जो एक्टिविटीज़ होते हैं उनके बीच में बहुत ज़्यादा गहरा संबंध होता है। फैट सिंथेसिस को हम तीन मुख्य सोपानों में विभेदित कर सकते हैं। फर्स्ट है synthesis of fatty acid, second है सिंथेसिस ऑफ ग्लिसरॉल और थर्ड है condensation of fatty acid and glycerol. सबसे पहले हम बात करते हैं synthesis of fatty acid. Fatty acid synthesis के लिए two enzyme complex and five cofactors की आवश्यकता पड़ती है, जिसमें कोफैक्टर्स में मुख्य रूप से manganese, ATP, biotin, NADPH2 व कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता पड़ती है। फैटी एसिड्स की लॉन्ग चेन का निर्माण के लिए एसिटाइल कोएंजाइम जो कि दो कार्बन युक्त होता है उसकी आवश्यकता पड़ती है। यह कोएंजाइम फैटी एसिड सिंथेसिस में सेंट्रल रोल अदा करता है और जब पायरिक एसिड का पायरिक एसिड का ऑक्सीडेशन या ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होता है तो उसके कारण से एसिटाइल कोएंजाइम का फॉर्मेशन होता है, जैसे कि हमने क्रेब साइकिल के अंदर पढ़ा था। तो पायरिक एसिड के डीकार्बोक्सिलेशन के फलस्वरूप बनने वाला एसिटाइल कोएंजाइम जो है उसमें पायरिक एसिड के एसिटाइल समूह का जो एच एस कार्बोनिल मूलक द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है और इसके कारण से क्या बन जाता है, एसिटाइल कोएंजाइम। जैसे acetic acid C H three C double H plus C O A acetyl coenzyme C H three C O C O A acetyl coenzyme plus H two. अब now acetyl coenzyme plus acetyl coenzyme plus malonyl coenzyme, acetomalonyl coenzyme A plus coenzyme A. अब acetomalonyl coenzyme A plus four N A D P H two, butyryl coenzyme A plus four N A D P plus C O two और प्लस एच टू ओ। इस प्रकार से ब्यूटायरिल जो बन जाता है butyl butyric coenzyme A उसका एच टू ओ से हाइड्रोलाइसिस होगा, ब्यूटायरिक एसिड प्लस कोएंजाइम फिर से लिबरेट हो जाता है। इस प्रकार से इस तरह की प्रक्रियाएँ जो होती हैं वो बार बार रिएक्शंस बार बार चलती रहती हैं, जिसके कारण से लगातार दो कार्बन वाला एसिटाइल कोएंजाइम मेलोनाइल कोएंजाइम बनाता है और वो संघनित होकर लॉन्ग चेन वाले फैटी एसिड्स का सिंथेसिस कर लेते हैं। तो फैटी एसिड के सिंथेसिस में जैसा कि हमने देखा मुख्य रूप से क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इसमें मुख्य रूप से chain initiation, chain termination, chain elongation and chain termination, तीन चीज़ें इसके अंदर देखने को मिलती हैं। जिसमें सबसे पहले हम बात करें चैन इनिशिएशन की, तो चैन इनिशिएशन के अंदर क्या होता है, सबसे पहले एसिटिक एसिड के साथ कोएंजाइम ए जुड़ता है और एसिटाइल कोएंजाइम ए का फॉर्मेशन हो जाता है और वाटर मुक्त हो जाता है। यहाँ पर जो एंजाइम काम में आता है वो है biotin carboxylase B C C P, biotin carbonyl carrier protein जो होता है उसके साथ मिलकर काम करता है और मेलोनाइल, उसके बाद acetyl coenzyme, acetyl coenzyme A carboxylase enzyme की उपस्थिति में मेलोनाइल कोएंजाइम का फॉर्मेशन करता है। तो इस प्रकार से यह प्रक्रिया कहलाती है चैन इनिशिएशन, चैन का प्रारंभन हो जाता है। नाउ दूसरा है चैन इनिशिएशन में क्या हो गया, मेलोनाइल कोएंजाइम बन गया, जिसमें मुख्य रूप से एंजाइम कॉम्प्लेक्स यानी biotin carboxylase, biotin carbonyl carboxyl carrier protein और ट्रांस कार्बोक्सिलेज एंजाइम की आवश्यकता पड़ती है। Now ATP malonyl coenzyme A जो बना है वो प्रोकैरियोट्स में बनता है और aerial parts of the plant में। रूट्स में मेलोनाइल कोएंजाइम का सिंथेसिस दूसरे तरीके से होता है और जिसमें मेलोनाइल कोएंजाइम का फॉर्मेशन किससे होगा, ऑक्जेलोएसिटिक एसिड पेरोक्सीडेज एंजाइम की प्रेजेंस में सी ओ टू लिबरेट होती है, मेलोनिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। और मेलोनिक एसिड जो है H S C O A coenzyme A के साथ जुड़ता है एटीपी की उपस्थिति में, मेलोनेट सिंथेटेज एंजाइम की प्रेजेंस में मेलोनाइल कोएंजाइम का फॉर्मेशन हो जाता है। Now chain elongation reaction, chain elongation reaction के अंदर क्या होता है कि इसमें जो ये भी मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स में घटित होती है और फैटी एसिड सिंथेटेज एंजाइम इसका मेन होता है। और इनिशियल स्टेप में जहाँ पर फैटी एसिड चेन का कन्वर्जन जो है उसका एसिटाइल कोएंजाइम और मेलोनाइल कोएंजाइम का एसिटोएसिटाइल और मेलोनाइल एसीपी में एसिटाइल ट्रांसएसिटाइलेज और मेलोनाइल ट्रांसएसिटाइलेज के द्वारा एसाइल कैरियर प्रोटीन के साथ में होता है। तो यहाँ पर रिएक्शन कैसे होगी? Acetyl coenzyme A plus ACP, acyl transacylase, acetyl ACP plus coenzyme A. यहाँ malonyl coenzyme A plus ACP, malonyl transacetylase, malonyl ACP plus COA. अब उसके बाद जहाँ पर एसाइल ग्रुप ट्रांसपोर्ट होता है कोएंजाइम ए को और फिर थायोएस्टर बनता है, सल्फाइड्रिल ग्रुप होता है एसाइल कैरियर प्रोटीन का उसके साथ, और ये कहलाता है ट्रांस एसिलाइज एसिलाइज। अब एसिटाइल एसीपी जो कि टू कार्बन कंपाउंड होता है प्लस मेलोनाइल एसीपी जो कि तीन कार्बन कंपाउंड होता है और कंडेंसेशन होता है इनका तो सी ओ टू लिबरेट होती है और यहाँ पर एसाइल मेलोनाइल एसीपी होता है, कंडेंसिंग एंजाइम वो काम में आता है, जिसके कारण से एसिटो एसिटाइल एसीपी बन जाता है जो कि चार कार्बन कंपाउंड होता है और A C P S H liberate होता है। इस प्रक्रिया में सी ओ टू निकली और जिसके कारण से अब उसके बाद एसिटो एसिटाइल एसीपी जो बना है वो उसका रिडक्शन होगा N A D H two, reduction से थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटायरल एसीपी बन जाएगा और एन ए डी पी मुक्त हो जाएगा। यहाँ पर थ्री हाइड्रोक्सिल ब्यूटाइल एसीपी से वाटर का लिबरेशन होता है तो क्रोटोनाइल एसीपी बन जाता है और क्रोटोनाइल एसीपी से N A D P S two का यूटिलाइजेशन हाइड्रोजनेज एंजाइम की प्रेजेंस में और फोर कार्बन कंपाउंड यानी ब्यूटाइल एसीपी का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, जहाँ हमने स्टार्ट किया था एसिटिक एसिड से, यहाँ हमने प्राप्त कर लिया है फोर कार्बन कंपाउंड यानी ब्यूटायरिक एसिड। तो ये क्या हुई, इलोंगेशन ऑफ ब्यूटायरल एसीपी वापस वैसे ही फिर से जाएगी, फिर से मेलोनाइल कोएंजाइम इसके साथ जुड़ेगा, इस तरह से लगातार उसके बाद दो दो कार्बन उसमें जुड़ते चले जाएंगे और चैन का इलोंगेशन होता चला जाएगा। धीरे धीरे फैटी एसिड्स, लॉन्ग चेन वाले फैटी एसिड्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। फिर चार है, फिर छः है, आठ है, दस है, इस तरह से दो दो इंक्रीज होते चले जाएंगे। Now next step है टर्मिनेशन रिएक्शन, यानी जब डिजायर्ड लेंथ का फैटी एसिड का सिंथेसिस हो जाता है तो चैन इलोंगेशन स्टॉप हो जाता है और एसाइल ग्रुप जो होगा वो ट्रांसफर हो जाएगा कोएंजाइम ए के एस एच ग्रुप को।
In place of S H group of enzyme. Now enzyme get free and chain elongation terminates. ये प्रोसेस से हम केवल सेचुरेटेड फैटी एसिड्स का फॉर्मेशन कर लेते हैं और अनसेचुरेटेड का फैटी एसिड्स का फॉर्मेशन जो होता है वो oxidation of saturated fatty acids के द्वारा किया जाता है। नाउ जैसे हम स्टीराइल कोएंजाइम ए है, ऑक्सीडेशन हमने O2 की प्रेजेंस में इसमें करवाया, कोएंजाइम NADH2 इसमें काम तो स्टीरिक एसिड किसमें परिवर्तित होता है, ओलाइल कोएंजाइम में यानी ओलिक एसिड में। स्टीरिक एसिड जो कि एक सेचुरेटेड फैटी एसिड है, ओलिक एसिड जो कि एक अनसेचुरेटेड फैटी एसिड। इसी प्रकार से पाल्मिटिक एसिड है, पाल्मोटाइल कोएंजाइम है। यहाँ पर फैटी एसिड सिंथेसिस एक कॉस्टली होता है जिसमें 14 molecule of NADPH2 hydrogen के NADPH2 के और 7 मॉलिक्यूल ATP के आवश्यक होते हैं। और जो NADPH2 है उसका supply PPP pathway, pentose phosphate pathway जो कि हमने पहले पढ़ा था, उसके द्वारा सप्लाई होता है। तो जिसमें इसमें 8 acetyl coenzyme plus seven ATP, fourteen NADP H two plus fourteen H ion, तो पाल्मिटिक एसिड जो कि 16 कार्बन वाला है और 14 NADP plus eight coenzyme A plus six H two O plus seven ATP, seven ADP plus IP का फॉर्मेशन हो जाता है। Now second जो है, जब हम फैट के सिंथेसिस की बात करते हैं तो सेकंड मेजर स्टेप है। यहाँ पर हमने पहले वाले स्टेप में क्या पढ़ा कि इसमें लगातार ब्यूटायरिल एसिड के साथ फिर से मेलोनाइल कोएंजाइम होगा तो जुड़ेगा, तो उससे फिर दो कार्बन का फॉर्मेशन, दो कार्बन फिर ऐड हो जाएंगे, फिर उसके बाद पुनः इस तरह से लगातार ये चैन के रूप में प्रक्रिया चलती रहेगी। नाउ है सिंथेसिस ऑफ ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल एक अल्कोहल है जो कि जनरली लिविंग सेल्स में एक या अन्य विधियों द्वारा सिंथेसाइज हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करें डाईहाइड्रोक्सीएसीटोन फॉस्फेट, जिसको DHAP भी बोलते हैं, NADPH2 की प्रेजेंस में और ग्लिसरोफॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति में और कन्वर्ट हो जाता है अल्फा ग्लिसरोफॉस्फेट में, जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, और प्लस NADP, NAD मुक्त होता है। तो ये एंजाइम ग्लिसरोफॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज द्वारा कैटलाइज होती है। यह एक डाईहाइड्रोक्सीएसीटोन फॉस्फेट का हमने EMP pathway यानी ग्लाइकोलाइसिस में भी पढ़ा था, एक इंटरमीडिएट कंपाउंड है ये, और इसका निर्माण एंजाइम किस एंजाइम से बनता है, जब हम फ्रक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट के साथ एल्डोज एंजाइम की रिएक्शन करवाते हैं तो इसमें Three hydroxy acetone phosphate plus glycerophosphate का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यह भी ये बना हुआ ग्लिसरोफॉस्फेट जो है एच टू ओ की प्रेजेंस में फॉस्फेटेज एंजाइम जो इसका फॉस्फेट ग्रुप रिमूव हो जाता है और ये बन जाता है ग्लिसरॉल और plus H three P O four मुक्त हो जाता है। तो इस प्रकार से किसका फॉर्मेशन हो जाता है? ग्लिसरॉल का फॉर्मेशन हो जाता है और दो स्टेप्स में ये रिएक्शन कंप्लीट होती है। Next, condensation of fatty acid and glycerol. अब उसके बाद क्या होता है, बना हुआ फैटी एसिड और बना हुआ ग्लिसरॉल आपस में कंडेंस होते हैं और इसके कारण से फैट का फॉर्मेशन हो जाता है। इसमें मुख्य रूप से फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल की मात्रा बहुत ही कम पाई जाती है और वैसे इनका निर्माण काफ़ी मात्रा में होता है और इसमें प्लांट सेल्स के अंदर इनको फैट में कन्वर्ट कर लिया जाता है। इसमें एसिटाइल कोएंजाइम के फैटी एसिड सिंथेसिस में संघनन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है और इसमें क्या कि सबसे पहले एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है वो कंडेंस होता है। तो इस स्थिति में फैटी एसिड कोएंजाइम ए बनता है फैटी एसाइल कोएंजाइम। सबसे पहले ये होगा इसके अंदर, यानी जब फैटी एसिड सिंथेसिस होगा तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल डायरेक्ट नहीं जुड़ते हैं, बल्कि फैटी एसिड को फैटी एसाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट होना होता है और ग्लिसरॉल को ग्लिसरोफॉस्फेट में कन्वर्ट होना होता है। और ये फैट फैट के अंदर फैटी एसाइल कोएंजाइम रिजल्टेंट है, तब fat is simple fat but it contain different fatty acyl groups and resultant fat is mixed fat. Mixed fat भी हो सकती है। फर्स्ट फैटी एसिड कंबाइन होता है कोएंजाइम ए के साथ और बन जाता है fatty acyl coenzyme complex. Now उसके बाद ग्लिसरॉल फॉस्फोराइलेटेड हो जाता है और asymmetrically to form a alpha glycerophosphate. अभी स्ट्रक्चर हमने देखा, glycerol plus ATP kinase enzyme द्वारा alpha L alpha glycerophosphate plus ADP. अब उसके बाद two molecule of acyl coenzyme A condense with molecule of alpha glycerophosphate to form phosphatidic acid. यानी सबसे पहले फॉस्फेटिडिक एसिड का फॉर्मेशन होता है जिसमें अल्फा ग्लिसरोफॉस्फेट के साथ टू फैटी एसाइल कोएंजाइम एक साथ आकर जुड़ते हैं और जिससे बनता है फॉस्फेटिडिक एसिड। यानी दो ओ एच ग्रुप के साथ तो जुड़ जाते हैं दो फैटी एसिड्स और एक तीसरा जो ग्रुप है वहाँ पर सिर्फ फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, तो रिप्लेसमेंट किया जाता है बाद में, पहले वो वहाँ रहता है। तो दो फैटी एसिड प्लस एक ग्लिसरॉल प्लस एक फॉस्फेट को मिलाकर हम बोलते हैं phosphatidic acid. Phosphatidic acid now undergo dephosphorylation और उससे क्या बन जाता है, डाइग्लिसराइड। फॉस्फेट का जब होता है तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, फॉस्फेटिडिक एसिड के साथ फॉस्फेट रिमूव हो जाता है तो बन जाता है डाईग्लिसराइड, यानी C H two O C O R C H O C O R और C H two O H, यानी डाईग्लिसराइड का, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो, डाईग्लिसराइड का फॉस्फेटिडिक डाईग्लिसराइड है, फिर उसके बाद सीधा ही डाईग्लिसराइड है। अब उसके बाद diglyceride plus third fatty acid यानी फैटी एसाइल कोएंजाइम ए फिर से जुड़ेगा और बनाएगा ट्राईग्लिसराइड फैट, यानी ट्राईग्लिसराइड तीनों ही ग्लिसरॉल के साथ तीनों ही फैटी एसिड अब जुड़ चुके हैं और कोएंजाइम ए एस एच मुक्त हो जाता है। तो इस प्रकार से यानी बना हुआ फैटी एसिड जो है उसका कंडेंसेशन होता है, बना हुआ फैटी एसिड और बनी हुई ग्लिसरॉल का कंडेंसेशन होता है और उसके बाद क्या बनता है, लिपिड का फॉर्मेशन होता है। लिपिड के फॉर्मेशन में जैसा कि आपने डायग्राम में देखा, ग्लिसरॉल जो होता है वो ग्लिसरॉल के रूप में काम नहीं आता, ग्लिसरॉल फॉस्फेट के रूप में काम में आता है और फैटी एसिड जो होते हैं फैटी एसिड्स के रूप में काम में नहीं आकर फैटी एसाइल कोएंजाइम के रूप में ही फैट सिंथेसिस के अंदर काम में आते हैं। तो यहाँ पर glycerol three phosphate acetyl S A C P बन जाता है फॉस्फेटाइडल मोनोग्लिसराइड। फॉस्फेटाइडल मोनोग्लिसराइड से जब क्या जुड़ता है, वापिस एसिटाइल एस ए सी पी जुड़ता है तो फॉस्फेटिडिक एसिड डाइग्लिसराइड और फॉस्फेटिडिक एसिड के साथ फिर से एटीपी का कंजप्शन होता है और फॉस्फेट ग्रुप का एडीपी का कंजप्शन, एटीपी का फॉर्मेशन होता है, एडीपी का कंजप्शन होता है। तो डाइग्लिसराइड और डाइग्लिसराइड के साथ फिर से थर्ड जब फैटी एसिड जुड़ जाता है तो ट्राई ग्लिसराइड का फॉर्मेशन होता है। इधर दूसरा हम देखते हैं डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट जो है वो एनएडी से एनएडी, एनएडीपीएच टू से एनएडी में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है, ये पाथवे भी हो सकता है। इसका दूसरा पाथवे ये हो सकता है कि dihydroxy acetone phosphate directly convert into acyl hydroxy acetone three phosphate और बन जाता है N A D P S two, न बन जाता है फॉस्फेटिडिक एसिड मोनोग्लिसराइड और यहाँ पर भी N A D P S two N A D P में कन्वर्ट होता है। और ये फॉस्फेटिडिक एसिड डाइग्लिसराइड जो है, फॉस्फेटिडिक मोनोग्लिसराइड जो है मोनोग्लिसराइड में परिवर्तित हो जाता है और फिर उसके बाद ये मोनोग्लिसराइड जो है डाइग्लिसराइड में परिवर्तित और डाइग्लिसराइड ट्राइग्लिसराइड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से फैट का फॉर्मेशन हो जाता है। जैसा कि हमने यानी अल्टीमेटली हम क्या कहेंगे, glycerol plus three fatty acids बन जाता है Glycerol phosphate plus three fatty acyl coenzyme A lipase enzyme की उपस्थिति में एटीपी के कंजप्शन द्वारा मैग्नीशियम एक्टिवेटर के फॉर्म में काम में आता है और बन जाता है lipid plus three coenzyme A का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इस प्रकार से हम इस रिएक्शन को इसमें देख सकते हैं। तो किस प्रकार से ये लिपिड का सिंथेसिस ग्लिसरॉल और फैटी एसिड से होता रहता है। तो बनने वाली फैट जो होती है वो जब फैट का फॉर्मेशन हो जाता है तो एनिमल और प्लांट फैट में कुछ डिफरेंस हम आपको बताते हैं। एनिमल फैट जो होती है वो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स में रिच होती है और जनरली इसमें 16 से 18 कार्बन वाले फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। प्लांट फैट होती है वो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड से रिच होती है और एनिमल फैट जो होती है रूम टेम्परेचर पर क्या रहती है, सॉलिड रहती है, जबकि plant fat generally ordinary temperature यानी रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है। एनिमल फैट में लो आयोडीन नंबर होते हैं यानी लो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं। प्लांट फैट में हाई आयोडीन नंबर होते हैं यानी हाई अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स इसके अंदर पाए जाते हैं। एनिमल फैट में हाई रिचर्ड मिसेल नंबर होते हैं, प्लांट फैट में लो होते हैं। एनिमल फैट को स्टोर किया जाता है लीवर में, बोन मेरो में। प्लांट फैट जो होती हैं उनको स्टोर किया जाता है सीड्स एंड फ्रूट्स के अंदर। और एनिमल फैट्स में ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेटिव रेंसिडिटी मोर होती है, यानी जैसे बटर फैट है, बीफ फैट है, इसमें ऑक्सीडेशन जल्दी होता है। प्लांट फैट में ऑक्सीडेटिव रेंसिडिटी जो होती है लेस कॉमन होती है, यानी अल्टीमेट तेल है उनमें कभी रेंसिडिटी नहीं आती, यानी स्मेल नहीं आती। जैसे ओलिव ऑयल है, कैस्टर ऑयल है, यानी ऑलमोस्ट नील होती है, कॉर्न ऑयल है, तो इनमें रेंसिड नहीं होते। तो इस प्रकार से स्टूडेंट्स हमने फैट के सिंथेसिस के बारे में, फैट के प्रोडक्शन के बारे में हमने पढ़ा। Thank you.